हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि CTET परीक्षा का नोटिफिकेशन यहाँ पे अनाउंस हो गया है और ख़ास करके अगर आप एक बीएड कैंडिडेट हैं तो आपका पूरा फोकस जो है वो पेपर टू में होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आपने डीएलएड कर रखा है और आपके पास ग्रेजुएशन भी है तो आप यहाँ पे पेपर टू का फॉर्म यहाँ पे फिल कर सकते हैं। और देखिए, मैंने आप लोगों के साथ लगभग अभी से दो से तीन हफ्ते पहले यहाँ पे पेपर टू की साइंस की सीरीज़ यहाँ पे शुरू कर दी थी और आप लोगों की एक हाईली डिमांड ये था कि हम लोगों को पेपर टू का मैथ्स का सीरीज़ भी यहाँ पे चाहिए, तो मैंने आप लोगों के साथ ये सीरीज़ यहाँ पे शुरू करने की कोशिश की है और मैं उम्मीद करूँगी कि ये सेशंस आपको बहुत पसंद आएंगे। अब देखिए, मैंने ये जो सीरीज़ यहाँ पे शुरू की है, खास करके अभी जो रिसेंट CTET का पेपर हुआ था उसके टॉपिक्स को ध्यान में रख के किया। तो यहाँ पर आप लोगों को जो मैं डे वन में यहाँ पे टॉपिक डिस्कस करने वाली हूँ वो यहाँ पे स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट इस टॉपिक को डिस्कस करूँगी, जिसे आप वर्ग और वर्गमूल के नाम से जानते हैं। अब देखिए, मैथ्स एक ऐसा विषय है जिसमें आपके टर्म्स यहाँ पे हिंदी इंग्लिश में यहाँ पे आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी और मैं उम्मीद करूँगी कि ये सेशंस आपको पसंद आए। अब देखिए, यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि आप लोगों को जो मैथ्स आपकी तैयार करनी है वो सिक्स टू एट्थ क्लास के लेवल की अच्छी मैथ्स जो है वो आपको रेडी करनी है। और मैं आप लोगों की ये जो सेशंस हैं उनमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे ऐड करूँगी ताकि आप लोगों के ये सेशंस बहुत ज़्यादा अच्छे हो सके। और देखिए, यहाँ पर अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो साइंस का सेशन आप जरूर लीजिएगा। मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना दी है CTET paper two science करके, जिसकी नौ क्लासेस ऑलरेडी आ गई है और यहाँ पर आप लोगों के टाइमली जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब जैसा कि मैंने कहा कि आज का ये जो सेशन होने वाला है डे वन है और ख़ास सेशन रहेगा जिसके अंदर हम इस चैप्टर को कवर करेंगे। तो देखिए, दो टर्म है, अगर इन दोनों टर्म को आप समझ जाएंगे उसके साथ मैं आप लोगों के साथ कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसी टॉपिक का लेके आऊँगी और जो खास करके इस बारी जो बीस अगस्त का पेपर है उसका भी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए, वर्ग की अगर मैं बात करूं, स्क्वायर की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है। तो देखिए, अगर हम किसी नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पे क्या हो जाता है, उसका स्क्वायर हो जाता है। यानी कि टू को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे ये जो फोर आया, ये जो चार है, ये क्या है, ये आपका दो का स्क्वायर माना जाएगा। तो इस तरीके से हम किसी भी नंबर का जो है स्क्वायर निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर हम छोटे-छोटे नंबरों का स्क्वायर निकालें, जैसे तीन को तीन से मल्टीप्लाई करें। अब देखिए, अगर आप तीन को दो से मल्टीप्लाई करें तो वो स्क्वायर नहीं होगा। स्क्वायर यानी कि वर्ग आपका तभी निकलता है जब आप उस नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं और इतना बेसिक हम सभी को आता है ये सब चीज़ें। अब देखिए, यहाँ पे जब आप किसी छोटे नंबर का स्क्वायर निकालेंगे तो आप नॉर्मल मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे कि अगर मैं कहूँ टेन का स्क्वायर बताइए तो दस को दस से मल्टीप्लाई करके सौ आंसर देना कोई बड़ी बात नहीं है। पर अगर हमारे सामने नंबर जो है काफ़ी बड़ा है, अब मान के चलिए कि मेरे सामने यहाँ पे अब एक नंबर है जो कि है 303, 303 का स्क्वायर निकालना है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, 303 को 303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पर हमारे पास इतना टाइम होता नहीं है। तब हम यहाँ पे एल्जेब्रिक आइडेंटिटी लगाते हैं और इसको यहाँ पे हल कर सकते हैं। अब देखिए एक तरीका तो ये है कि हम 303 को 303 से मल्टीप्लाई करें और आंसर निकाल लें, और दूसरा तरीका ये है कि अगर मैं चाहूँ तो 303 को मैं क्या लिख सकती हूँ, यहाँ पर मैं लिख सकती हूँ 300 प्लस 3 यानी कि 300 प्लस 3 मैं लिख सकती हूँ। और अब ये बन गया आपका a plus B का whole square. A plus B के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी अगर हम लगाते हैं तो यहाँ पे ए स्क्वायर यानी कि 300 का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि 3 का स्क्वायर और 2ab। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं इतनी कैलकुलेशन, अब देखिए नंबर तो मैंने बहुत इजी लिया है, इसका तो ऑलरेडी हो जाएगा, बट अगर आपके पास कोई बड़ा और कोई ऐसा कॉम्प्लिकेटेड नंबर भी आता है तो भी हम उसका एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ की मदद से हम उस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, यहाँ पे 18 और दो ज़ीरो। तो यहाँ पर आप इन नंबर्स को ऐड करके आप किसी भी नंबर का स्क्वायर निकाल सकते हैं एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ की हेल्प से। तो बेसिकली आपके स्क्वायर्स क्या होते हैं, आपको क्या करना है, यूजुअली आपको यहाँ एक से लेकर यानी कि 1 से लेकर 20 तक तो ये नंबर याद रहते हैं। इसके आगे के नंबर का अगर हमें स्क्वायर निकालना है तो हम इजीली यहाँ पे एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ की हेल्प से हम किसी भी नंबर का स्क्वायर यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो स्क्वायर का फंडा ये है कि अगर आप किसी नंबर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करो तो आपका उस नंबर का स्क्वायर यहाँ पे आ जाएगा। तो स्क्वायर वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ का यूज़ करेंगे। सबसे ज़्यादा जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पे CTET के एग्जाम, अब देखिए मैं CTET ओरिएंटेड आपको चीज़ें करा रही हूँ तो आप इस चीज़ को यहाँ पे रिलेट करेंगे जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे स्क्वायर रूट यानी कि यहाँ पे वर्गमूल की बात करूँ, जिसे आप यहाँ पे दो अलग-अलग तरीके से निकाल सकते हैं। स्क्वायर रूट हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, अगर आपको किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट निकालना है तो उसका सिंबल कुछ इस तरीके से होता है। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। अब स्क्वायर रूट क्या है कि अब अगर मैं इसी चीज़ को रिवर्स करना चाहूँ, मैं पूछूं कि आपसे 100 जो है किसका स्क्वायर रूट है, किसका वर्गमूल है, तो आप यहाँ पे आंसर देंगे 10। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि ये जो 100 है ये किस किस को मल्टीप्लाई करके बना है, तो आपका आंसर होगा 10 और 10 को मल्टीप्लाई करके बना है। अब आप कहेंगे ये तो बहुत छोटा नंबर है, इसको तो हम देख के भी बता सकते हैं, पर अगर आपके सामने कोई बड़े नंबर आ जाए तो आप वहाँ पे इसका वर्गमूल यानी कि स्क्वायर रूट आप किस तरीके से निकालेंगे। तो इसके लिए हमारे सामने दो मेथड यहाँ पे बता रखे हैं। एक है आपका प्राइम फैक्टराइजेशन यानी कि अभाज्य गुणनखंड, और अभाज्य शब्द का मतलब भी आपको पता होना चाहिए। प्राइम वर्ड वो होता है, अभाज्य जो संख्या होती है वो होती है, जैसे कि आप मान के चलिए यहाँ पे 2, इसके अलावा 3, 5, 7, जो या तो एक के टेबल में जाएंगी या फिर वो खुद के टेबल में जाएंगी। ऐसी संख्याएं, ऐसे नंबर आपके अभाज्य यानी कि प्राइम नंबर कहलाते हैं। तो एक तरीका होता है आप प्राइम फैक्टराइजेशन करें और दूसरा होता है आप डिवीजन मेथड से निकालें यानी कि भाग विधि से निकालें। अभी जो आपका 20 अगस्त का पेपर हुआ था उसमें प्राइम फैक्टराइजेशन का क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि हम कुछ देर में देखेंगे। अब अगर मैं प्राइम फैक्टराइजेशन से इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करूँ तो प्राइम फैक्टराइजेशन हम किस तरीके से कर सकते हैं, तो इसको जरा देखिएगा। प्राइम फैक्टराइजेशन में इतना तो उम्मीद करूंगी, देखिए हम सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी पेपर टू मैथ्स के यहाँ पे प्रिपेयर, प्रिपरेशन कर रहे हैं और हम लोगों का मैथ्स साइंस जो भी यहाँ पे बैकग्राउंड रहा हो, हम लोगों को बेसिक इतना कैलकुलेशन हम सभी को आता है। मैं आप लोगों का यहाँ पे कोई बेस यहाँ पे क्लियर नहीं कर रही, मैं आप लोगों की चीज़ें रिवाइज कर रही हूँ जो आप लोगों ने स्कूल टाइम में पढ़ा है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो सबसे पहले टू से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा 162। आप नॉर्मल आप कैलकुलेशन कर सकते हैं इस नंबर को। अब अगर हम आगे इसे कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 81। इसके बाद देखिए 81 जो है आपको पता है यहाँ पे 2 के टेबल में नहीं जाता, पर अब ये किसके टेबल में जाएगा, ये आपका 3 के टेबल में जाएगा। 3 टू ज़ा सिक्स होता है और 3 सेवन ज़ा होता है 21। इसके बाद ये अगेन आपका किस नंबर से जाएगा, ये आपका 3 के टेबल से जाएगा, फिर ये 3 के टेबल से जाएगा और अब ये कंप्लीट यहाँ पे 3 के टेबल से चला गया। तो यहाँ पर हमने इसका क्या कर दिया, इसका अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टराइजेशन कर दिया। अगर हम इसे लिखें तो किस तरीके से लिख सकते हैं, 2 कितने बार आया है, 2 यहाँ पे 2 के पावर 2 के फॉर्म में आया है, 2 के पावर 2 लिख सकते हैं हम इसे। और 3 कितने बार आया है, 3 यहाँ पे 4 बार आया है, तो 3 के पावर 4। तो इस तरीके से आप एक तो तरीका है कि इन नंबर का हम प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हैं और दूसरा हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको अगर ये, ये तो मैंने एक फॉर्म बताया कि किस तरीके से लिख सकते हैं। अब अगर मुझे इस नंबर का यहाँ पे स्क्वायर रूट पता करना है, स्क्वायर रूट क्या है, तो आप मुझे बताइए कि क्या-क्या नंबर आए, तो आप यहाँ पे आंसर देंगे कि 2 बार तो 2 आया, इसके अलावा 3 बार आपका यहाँ, 4 बार यहाँ पे क्या आया, 3 आया। तो हम इसका स्क्वायर रूट बताएंगे कैसे, तो आपको जब इसे रूट से बाहर निकालना है तो ये जो दो बार दो दो के पेयर आप बनाएंगे, क्योंकि स्क्वायर में दो दो के पेयर बनते हैं। अब दो दो के पेयर मैंने बनाए तो इस तरीके से सेम नंबर के आपके दो दो के पेयर बनाने हैं। तो यहाँ पे दो दो के जो पेयर होते हैं वो आपके रूट के बाहर आने पे सिंगल हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा 2, यहाँ पे आ जाएगा 3 और यहाँ पे आ जाएगा 3। तो टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाता है, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। तो यहाँ हम लोगों को एक चीज़ क्लियर हुई कि 18 को, 18 को अगर हम दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब 18 को 18 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, 324। तो इस तरीके से हम लोग एक तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकाल सकते हैं, दूसरा हमारा होता है डिवीजन मेथड। डिवीजन मेथड में सबसे पहले आपको करना क्या है, अब डिवीजन मेथड से हम तब सॉल्व करेंगे जब क्वेश्चन में हम लोगों को डिवीजन मेथड की हिंट दे रखी होगी, और प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से हम तब सॉल्व करेंगे जब प्राइम फैक्टराइजेशन की हिंट दी होगी, वो हमें क्वेश्चन में पता चल जाता है। जब अभी मैं आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करूंगी आपको ये चीज़ क्लियर होगी।
अब देखिए ये जो भाग विधि है, ये जो डिवीजन मेथड है, इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम पीछे से जोड़े बनाते हैं, आगे से नहीं, पीछे से जोड़े बनते हैं। तो पीछे से अगर मैं जोड़े बनाती हूँ तो ये बेचारा ये जो फाइव है वो बच गया। तो इस केस में मैं क्या करूँगी, सबसे पहले जब आप यहाँ पे डिवीजन मेथड से भी क्वेश्चन सॉल्व करें, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि जो भाग विधि है वो किसके लिए लगाई जा रही है, वो आपके वर्गमूल के लिए यानी कि स्क्वायर रूट के लिए निकाली जा रही है। तो आपको नंबर्स भी यहाँ पे जोड़े में लेना है, जैसे टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो देखिए ये जो पाँच है ये अगर हम देखें तो इसके लिए हम कौन सा पेयर ले सकते हैं, टू टू ज़ा फोर, क्योंकि थ्री थ्री ज़ा नाइन जो है वो बड़ा हो जाएगा। तो दो और दो को मैं यहाँ पे लिखूंगी और यहाँ पे मैं लिख दूंगी चार, तो यहाँ पे एक शेष बच गया, एक रिमाइंडर बच गया। अब जो आपने जोड़े बनाए हैं, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो जोड़े होते हैं वे साथ में उतरते हैं, तो मैं यहाँ पे जोड़े साथ में उतार सकती हूँ। इसके अलावा आपको इन दोनों को ऐड करना है, इन दोनों को जोड़ना है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया चार। अब आपको क्या करना है, चार को यहाँ पे अलग-अलग संख्याओं से मल्टीप्लाई करके देखना है। जैसे चार को यहाँ पे एक एक बना के हम हमारा आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टी वन। चार को अगर मैं दो दो से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एटी फोर। चार को अगर मैं तीन तीन से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक सौ उनतीस यानी कि वन ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ पर जो नंबर होगा एक तीन यहाँ पे, एक तीन यहाँ पे। तो इस तरीके से आप जब इसे कैलकुलेट करते हैं तो आपका जो आंसर ये ऊपर आता है यानी कि तेईस, तो तेईस जो है ये आपका है वर्गमूल, यानी कि तेईस का ये जो ये जो फाइव ट्वेंटी नाइन है ये किसका स्क्वायर रूट है, ये आपका तेईस का स्क्वायर रूट है। कहने का मतलब ये है कि तेईस को तेईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव ट्वेंटी नाइन आएगा। अब आप कहेंगे कि ये तो बहुत बेसिक है, इससे कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो मैं आप लोगों के साथ एक या दो नहीं, मैं आप लोगों के साथ मल्टीपल क्वेश्चन शेयर करूंगी अभी, जो कि आपके ये जो स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट यानी कि वर्ग और वर्गमूल चैप्टर को अच्छे से कवर करेंगे। और अगर आप एनसीईआरटी में देखेंगे ये आपको क्लास एट्थ की एनसीईआरटी के अंदर मिल जाएगा। अब देखिए आप लोगों को बहुत रॉकेट साइंस वाली चीज़ें नहीं पढ़नी, बहुत एडवांस चीज़ें नहीं पढ़नी, आप जूनियर लेवल की तैयारी कर रहे हैं जो कि सिक्स टू एट के एनसीईआरटी को कवर करता है। अगर आप किसी और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो ये क्वेश्चन तो आपको बिल्कुल बच्चों वाले लगेंगे कि आप बहुत ईजिली कर लोगे। बट अगर आप एक बिगिनर हो और अभी आपने किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी नहीं की तो इन सेशन को आप ट्रस्टफुली देखना। जैसा कि आप लोगों ने साइंस के सेशन को पसंद किया है, ये सेशन भी जैसा जैसे आगे जाएगा आप लोगों का कंटेंट जो है इन सेशंस का एडवांस होता जाएगा। अब मैं आप लोगों के साथ डायरेक्ट क्वेश्चन शेयर करती हूँ, क्योंकि देखिए मैथ्स तब तक इनकम्प्लीट है जब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस ना करो। तो अब मैं आपके साथ डायरेक्ट प्रैक्टिस सेशन यहाँ पे लेके आई हूँ ताकि आप लोगों को ये सेशन यहाँ पे पसंद आए। इसके अलावा यहाँ पे मैं इतना उम्मीद करूँगी कि आप लोगों ने साइंस का सेशन यहाँ पे देखा होगा और जो क्लासेस के लिंक है मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करती हूँ, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप लोगों को कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पिन के फॉर्म में मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को CTET एग्जाम के पेड नोट्स चाहिए तो वहीं पर मैंने आप लोगों के सामने फ़ोन नंबर यहाँ पे शेयर किया है, साथ ही साथ बोर्ड में भी यहाँ पे अवेलेबल है। अब डायरेक्ट मैं आपके साथ यहाँ पे क्वेश्चन शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों का ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट हो।
आज के इस सेशन में मैं जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ ये CTET maths paper two में ये पूछे गए हैं। और जैसे कि आज के सेशन में मैंने आप लोगों के साथ स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट यानी कि वर्ग एवं वर्गमूल इस टॉपिक को कवर किया, इसी टॉपिक के हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने है जिसके अंदर हम लोगों को इस तरीके से एक इक्वेशन दे रखी है जिसमें बता रखा है ये जो स्क्वायर रूट के अंदर वैल्यू है ये ए बाई बी के बराबर है और आपको इस क्वेश्चन में क्या निकालना है कि ये जो ए और बी है इसका अगर हम योग कर दें, इसको अगर हम ऐड करें तो इसकी वैल्यू किस, किसके बराबर होगी। तो सबसे पहले तो आपको इनका प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पे करना होगा। तो चलिए फटाफट मैं आप लोगों के सामने इन नंबर्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करती हूँ। तो यहाँ पे हमें पहला नंबर दे रखा है 675। 675 जो है ये 5 की टेबल में जाएगा, 5 की टेबल में ये 135 टाइम्स जाएगा, इसे आप डिवाइड कर लीजिएगा। अब ये जो आपका 135 आया ये भी आपका 5 के पहाड़े में जाएगा, कितने बारी में, 27 बारी में। इसके बाद ये 27 जो है ये 3 बार में जाएगा, मतलब 3 के पहाड़े में जाएगा 9 बार में, और ये फिर से आपका 3 के टेबल में जाएगा और ये 3 के टेबल से करके ये कंप्लीट हो गया। तो देखिए सबसे पहले मैंने 675 को प्राइम फैक्टराइज कर लिया है और दूसरा अगर हम नंबर देखें तो दूसरा नंबर आपको 9408 यानी कि 9408 दे रखा है। तो अगर हम इस नंबर को करें तो सबसे पहले ये 2 की टेबल से आप इसे डिवाइड करेंगे, तो 2 की टेबल से हमने इसे डिवाइड कर लिया। लास्ट नंबर अभी भी क्या है, 4 है, तो ये फिर से 2 की टेबल से जा सकता है। 2 की टेबल से हमने जब डिवाइड किया तो देखिए ये जो नंबर आया फिर से ये 2 की टेबल से जा पाएगा, क्योंकि लास्ट नंबर जब तक आपका जो है वो 2 की टेबल से डिवाइड हो सकता है तब तक आपका वो पूरा नंबर जाएगा। तो इस हिसाब से हम अभी 2 की टेबल से इसे डिवाइड करते जा रहे हैं। अगेन ये 2 की टेबल से जाएगा और 588 यहाँ पे आ गया, अभी भी ये 2 की टेबल से जा सकता है। 294 यहाँ पे आ जाएगा और फिर हम इसे 2 की टेबल से करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 147। अब देखिए लास्ट में आया 7, 7 जो है वो आपको पता है कि ये हमारा कम से कम 2 की टेबल से तो नहीं जाएगा। अगर मैं इसे 3 की टेबल से डिवाइड करूँ तो आपको पता है 3 4 ज़ा ट्वेल्व होता है और यहाँ पे 9 बार में 27 आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसे डिवाइड कर दिया। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए ये जो नंबर है ये आपका 7 की टेबल से जाएगा और 7 की टेबल से कितने बार में जाता है, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, और ये जो 7 है ये अपनी टेबल से चला जाएगा। तो इस तरीके से मैंने दोनों नंबर का यहाँ पे प्राइम फैक्टराइज कर दिया और प्राइम फैक्टराइज करके मुझे इतना पता चला कि पहले नंबर का जब मैंने प्राइम फैक्टराइज किया तो 5 के जोड़े बन रहे हैं, 3 का जोड़ा बन रहा है और एक 3 का जोड़ा नहीं बन रहा। अगर मैं दूसरे वाले केस में चेक करूँ, दूसरे वाले केस में भी ये 2 का जोड़ा बन रहा है, 2 का जोड़ा बन रहा है, 2 का बन रहा है, इसके अलावा यहाँ पे 7 का बन रहा है, ये 3 का नहीं बन रहा। और जो भी चीज़ें आपकी पेयर में होती हैं वे स्क्वायर रूट से बाहर आके सिंगल हो जाती हैं, यानी कि ये आपका बन जाएगा 5, ये आपका बन जाएगा 3, और 5 और 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह, और क्योंकि ये एक तीन एक्स्ट्रा बच गया तो इसे हम अंडर रूट थ्री में इस तरीके से लिख सकते हैं। वैसे ही ये जो दो का आपका पेयर बना है ये एक बार हम लिखेंगे, ये भी एक बार लिखेंगे, ये भी एक बार लिखेंगे और सात भी एक बार लिखेंगे। तो ये कितना हो गया दो, ये हो गया दो दो चार, ये हो गया टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, और एट सेवन ज़ा कितना होता है, एट सेवन ज़ा होता है फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स मैंने लिखा और एक ये तीन यहाँ पर भी एक्स्ट्रा बच गया था तो तीन मैंने इस तरीके से लिख दिया। यहाँ क्या होगा, ये जो वैल्यू है ये ए बाई बी के बराबर है क्योंकि क्वेश्चन में हमें इस तरीके से दे रखा था। अब देखिए यहाँ पे मैं रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल कर सकती हूँ और आपका आंसर कितना आ जाएगा, ए की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह, बी की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी सिक्स। तो आप पंद्रह और फिफ्टी सिक्स को जब आप प्लस करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे सेवेंटी वन। अब आप कहेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमें इतना टाइम क्यों लगा, क्योंकि मैंने डिटेल में आपको इसको प्राइम फैक्टराइज करके दिखा रखा है। आप जितनी जल्दी कैलकुलेशन करेंगे उतना फास्ट आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का ए जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा देखिए इस तरीके का क्वेश्चन इस साल भी आपके पेपर में पूछा गया था, तो ये क्वेश्चन आप ध्यान से देखिएगा। एक नंबर दे रखा है और इस नंबर को स्प्लिट करके बोल रखा है कि ये ए की पावर फोर, बी, इसके अलावा सी की पावर थ्री के बराबर है और ए बी सी क्या है, एक प्राइम नंबर है यानी कि अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या क्या होती है, जो या तो अपनी टेबल से जाए या तो एक की टेबल से जाए। तो इस हिसाब से आपको इसकी वैल्यू ज्ञात करनी है। इससे पहले आपको ए बी सी पता होना चाहिए और इसके लिए सिंपल आपको क्या करना पड़ेगा, इसको प्राइम फैक्टराइज करना पड़ेगा। साइड में हम यहाँ पे प्राइम फैक्टराइज करके देखते हैं। नंबर आपको बड़ा इसीलिए दिया जाता है ताकि थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगे। सबसे पहले अगर मैं इसे प्राइम फैक्टराइज करूंगी तो ये दो के पहाड़े में यहाँ पे चला जाएगा और दो के पहाड़े में आप इसे डिवाइड करेंगे। उसके बाद अगेन ये टू की टेबल से यहाँ यहाँ जा सकता है, तो टू की टेबल से देखिए मैंने इसे डिवाइड किया, अभी भी ये टू की टेबल से जाएगा। तो देखिए इसे मैं फटाफट आप लोगों के सामने इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये नॉर्मल कैलकुलेशन है और मैं इतनी उम्मीद करूँगी कि ये तो बेसिक कैलकुलेशन हम लोगों से हो जाए। अब यहाँ पर अगर मैं इसे सॉल्व करती हूँ तो अब ये टू की टेबल से नहीं जाएगा, वैसे ये फाइव की टेबल से जा सकता है, पर अगर आप इन नंबर को देखेंगे तो इलेवन की टेबल से ही ईजिली चला जाएगा। इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स और दो नंबर साथ में उतारेंगे तो एक बार बीच में ज़ीरो आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा पाँच। अब अगर हम इसे डिवाइड करें तो ये फिर से फर्दर आप लोगों का इलेवन की टेबल से डिवाइड हो सकता है और ये फिफ्टी फाइव टाइम्स चला जाएगा। फिर से आप इलेवन की टेबल से करेंगे तो एक पाँच यहाँ पे इस तरीके से यहाँ बच जाएगा। अब I hope इतना आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब अगर मैं इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करूं तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि दो कितने बार आया है, दो यहाँ पे आया है चार बार।
ग्यारह कितने बार आया, ग्यारह कितने बार आया यहाँ तीन बार, और पाँच कितने बार आया, पाँच यहाँ पे एक बार आया। अगर मैं इसे कंपेयर करूँ, ध्यान से इसे कंपेयर करना, यहाँ पे दे रखा है ए की पावर फोर, यहाँ दे रखा है बी और यहाँ दे रखा है सी की पावर थ्री। ए की पावर फोर मतलब जो भी ए होगा उसकी पावर चार होनी चाहिए। तो इस हिसाब से तो ए क्या होना चाहिए, ए होना चाहिए टू के पावर फोर। इसके अलावा जो बी होगा, बी सिंगल होना चाहिए, बी की कोई पावर नहीं होनी चाहिए। तो बी को हम क्या ले सकते हैं, पाँच ले सकते हैं। और सी जो भी होगा उसकी पावर कितनी होगी, तीन, यानी कि ग्यारह की पावर तीन। तो इस हिसाब से आपको ए कितना पता चल गया, ए पता चल गया दो है। इसके अलावा बी कितना पता चल गया, पाँच है, और सी कितना पता चल गया, ग्यारह है। तो यहाँ से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। अब आपको अगर ए बी सी की वैल्यू पता है, ए जैसे मैंने अभी निकाला है, ए कितना था टू, बी कितना था यहाँ पे पाँच और सी कितना है यहाँ पे ग्यारह। इसकी वैल्यू को हम इस इक्वेशन में जो कि हमें यहाँ पे दे रखा है इसमें यहाँ पे पुट कर देंगे ताकि इसका मान हमारे सामने यहाँ पे आ जाए। तो ए की जगह मैं यहाँ पे टू लगा सकती हूँ, बी की जगह मैं यहाँ पे पाँच लगा सकती हूँ और सी की जगह मैं ग्यारह लगा सकती हूँ। तो ये आ जाएगा छः और ये आ जाएगा दस और यहाँ पे इसे ग्यारह से माइनस करना पड़ेगा। तो आपको पता है सोलह में से अगर ग्यारह माइनस करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, सोलह में से ग्यारह माइनस करके आंसर आ जाएगा पाँच, जो कि हमें सी ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। तो स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट के इस तरीके के क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, आपको इस तरीके के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस भी करना है। अब यहाँ पे बोल रखा है which least number must be subtracted from this to get a perfect square, यानी कि अगर हमें यहाँ तीन हज़ार आठ सौ पचास में से कौन सा न्यूनतम संख्या को हम घटाएं कि ये एक पूर्ण वर्ग यहाँ पे हमारे सामने बन जाए। तो इसके लिए आपको मैंने अभी जो भाग विधि बताई थी, डिवीजन मेथड बताया था, उससे अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा इजी हो जाएगा। तो अगर मैं सॉल्व करूँ तो पीछे से हमें जोड़े बनाने होते हैं और मैंने कहा था हमें ऐसे नंबर लेने जो कि पूरा पूरा एक दूसरे से यहाँ पे मल्टीप्लाई हो। जैसे फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन बड़ा हो जाएगा तो सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स मैंने यहाँ पे ले लिया। इन्हें माइनस करेंगे तो यहाँ पे बचेगा दो, इन दोनों को प्लस करना होता है, छः और छः को प्लस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा बारह। और मैंने कहा था कि जब भी हम नंबर उतारें हमें इन दोनों जोड़ों को साथ में उतारना है। तो हम यहाँ पे दो दो के साथ ग्यारह के साथ हम अलग-अलग नंबर को यहाँ पे मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे। तो यहाँ पर अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे आ जाएगा टू फोर्टी फोर। अगर मैं तीन तीन मल्टीप्लाई करती हूँ तो यहाँ पे आपको पता है कि ये जो नंबर आएगा ये तीन सौ के पास पहुँच जाएगा, तो वो नंबर तो आपका बड़ा हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या लेंगे, यहाँ पे हम दो दो लेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर हमने इसे दो दो लिया तो टू फोर्टी फोर यहाँ पे आ गया, और अगर आप इसे माइनस करते हो तो यहाँ पे माइनस करने के बाद छः बचता है।
अब ये जो छः बचा है ये क्या है, ये एक एक्स्ट्रा नंबर है जो कि इस नंबर के साथ जोड़ा गया है। अगर इसमें से छः हटा दें तो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो अगर मैं इस नंबर में से छः को हटा दूं तो छः को हटाने के बाद कितना बन जाएगा, ये नंबर आ गया, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। और परफेक्ट स्क्वायर किसका है, 62 का परफेक्ट स्क्वायर है। आपको ये नहीं बताना कि परफेक्ट स्क्वायर क्या है, आपको ये बताना है कि कितना घटाना है, कितना हमने घटाया इसमें से छः घटाया तो इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे इसी तरीके का आपको लगेगा। यहाँ पे बोल रखा है the least number which must be subtracted from this to obtain a perfect square x. अब यहाँ पे बोल रखा है कि आप क्या लीस्ट नंबर यहाँ पे माइनस करेंगे ताकि एक परफेक्ट स्क्वायर एक्स मिले, और जो परफेक्ट स्क्वायर एक्स होगा यानी कि इसमें परफेक्ट स्क्वायर, जैसे पिछले क्वेश्चन में 62 का स्क्वायर हो रहा था, वैसे ही इस क्वेश्चन में जो भी स्क्वायर होगा उसमें जितनी भी डिजिट होंगी उनका आपको सम निकालना है। इस चीज़ के कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए एक बार मैं इसे आपके सामने सॉल्व करके दिखाती हूँ। जैसे कि ये नंबर दे रखा है, ये नंबर आपको इस तरीके से यहाँ पे दे रखा है, पीछे से जोड़े बनाई बना लीजिए फटाफट, और नाइन नाइन ज़ा एटी वन यहाँ पे आप लिख लीजिए। तो देखिए इसे माइनस करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आठ, और हमेशा जोड़ों को साथ में उतारना है। नौ नौ को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा अठारह, और अठारह में मैं डायरेक्ट यहाँ पे बता रही हूँ चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए चार से अगर हम इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर कितना आ जाएगा यहाँ सिक्स थ्री सेवन। तो यहाँ पर आप इस नंबर को यहाँ पे लिख सकते हैं। अब देखिए ये बेसिक कैलकुलेशन है, और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, ये जो मैथ्स पेपर टू की वीडियो है वे सभी कैंडिडेट देखते हैं जिनका मैथ्स साइंस से बैकग्राउंड है, तो ये बेसिक कैलकुलेशन हमें आनी ही चाहिए। अगर मैं इसे कैलकुलेट करती हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा सात, यहाँ पे आ जाएगा आपका नौ, और ज़ीरो एट हमारा साथ में जोड़े में उतरेगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पर नेक्स्ट जब हम यहाँ पे लिखते हैं तो अगले नंबर में हम करेंगे क्या, ये जो हमारा चार हमने एक्स्ट्रा यहाँ पे लिखा था, यानी कि एक्स्ट्रा मतलब जो हमने चार लिखा था उस चार को इस नंबर के साथ ऐड करके हमें अगले, अगला नंबर यहाँ पे बनाना होता है। तो अगर हम यहाँ पे इस चार को ऐड कर दें, ये चार आया कहाँ से, ये वाला चार जो है उसकी हम बात कर रहे हैं। अगर हम इस चार को ऐड कर दें तो यहाँ पे बन जाएगा वन एटी एट, और वन एटी एट में भी एक्स्ट्रा हमें नंबर जोड़ते रहना है, तो पाँच पाँच हमने ऐड किया। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पाँच बनाना है, यहाँ पे पाँच बनाना है। तो इस हिसाब से यहाँ आपके सामने इनको मल्टीप्लाई करके जो नंबर आ जाएगा वो आ जाएगा नौ हज़ार चार सौ पच्चीस। तो अब अगर आप इसे सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये नंबर आ गया। अब हमने यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन कर दिया और प्राइम फैक्टराइजेशन करके वो नंबर हमें पता चल गया कि कितना हमें माइनस करना है। ये जो नंबर हमें माइनस करना है ये क्या है, ये है आपका x, और यहाँ पे बोल रखा है कि हमें सम ऑफ डिजिट बताना है x का। तो यहाँ आप इसे क्या करोगे, इन सभी को यहाँ पे ऐड कर दोगे टू और एट को हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा दस, और दस में तीन हम जोड़ेंगे तो आएगा तेरह। तो इस हिसाब से जो फर्स्ट ऑप्शन है ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके अलावा देखिए अगले क्वेश्चन में हमें बोल रखा है कि इनमें से कौन सा एक परफेक्ट स्क्वायर है, वो आप कौन सा एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, कौन सा एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, वो आपको बताना है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है। आप डिवीजन मेथड से इसे सॉल्व करिए, आराम से बताइए कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि पूरी तरीके से नहीं करता, और आपको यहाँ question number four as a homework question आप लोगों को लिखना है। ईजी क्वेश्चन है इसलिए मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे सॉल्व नहीं कर रही हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम यहाँ पे सॉल्व करें, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एक इक्वेशन दे रखी है, यहाँ पे फाइव और फाइव की पावर दे रखी है एक्स माइनस थ्री, इसके अलावा सेवन की पावर दे रखी है वाई माइनस टू, और ये किसके बराबर है, ये छः हज़ार एक सौ पच्चीस के बराबर है। आपको यहाँ पे बताना है कि x और y की क्या वैल्यू होगी, यानी कि x और y को यहाँ पे आपको जोड़ के बताना है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आप इस नंबर यानी कि 6125 का प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पे कर दीजिए। अगर मैं इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करती हूँ तो ये पाँच की टेबल में जाएगा और 1225 यहाँ पे हमारा डिवाइड होके आ जाएगा। अब ये फिर से आपके पाँच की टेबल से जाएगा और पाँच की टेबल से अगर आप काटोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 245 आ गया। फिर से अगर हम इसे पाँच की टेबल से काटते हैं तो यहाँ पे 49 और 7 की टेबल से ये पूरा का पूरा इस तरीके से कट जाएगा। अब आप एक बात बताइए मुझे कि यहाँ पाँच कितने बार आया, पाँच यहाँ पे आया तीन बार और सात कितने बार आया, दो बार। इस चीज़ को तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। बट अगर हम क्वेश्चन के अनुसार देखें तो क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पे क्या है कि फाइव की power x minus three into seven के पावर y minus two जो है वो आपका इस नंबर के बराबर है। और इस नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या बना, इस नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन बना आपका फाइव के पावर थ्री और सेवन के पावर टू। अगर मैं इन्हें तुलना करूं, कंपेयर करूं, तो एक्सपोनेंट पावर में ये बोला जाता है कि अगर बेस सेम हो और अगर इक्वल हो तो पावर बराबर हो जाती है। तो x minus three जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, तीन के बराबर हो जाएगा, और y minus two किसके बराबर हो जाएगा, दो के बराबर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो आपको पता है कि यहाँ माइनस में उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी छः, और y की वैल्यू कितनी आ जाएगी वहाँ प्लस होके चार। और आपको क्वेश्चन में क्या करना है, आपको इन दोनों को जोड़ना है, छः और चार को अगर हम जोड़ते हैं तो कितना आंसर आ जाएगा दस, जो कि आपको सी ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप लोगों को इसी पैटर्न का यहाँ पे दे रखा है। जब भी आपको इस तरीके से पावर की फॉर्म में स्प्लिट करके दें, आप इन नंबर को सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर लीजिएगा। मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे मल्टीपल क्वेश्चन लाने का पर्पस यही है कि आप लोगों को एक आइडिया लगे कि आपके पेपर में एक या दो क्वेश्चन नहीं आए इस टॉपिक के, आपके पेपर में कई सारे क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे गए हैं जो कि आपको यहाँ पे सॉल्व करने हैं। मैं साइड बाई साइड यहाँ पे आप लोगों के लिए फटाफट प्राइम फैक्टराइजेशन कर रही हूँ और प्राइम फैक्टराइजेशन करते करते अभी तक तो ये नंबर टू की टेबल से ही जा रहा है, बट लास्ट में अब यहाँ पे पाँच आ गया, तो पाँच जो है वो आपको पता है फाइव की टेबल से जाएगा और थ्री फोर्टी थ्री यहाँ पे आ गया। थ्री फोर्टी थ्री सेवन की टेबल में जाता है, यहाँ पे आएगा फोर्टी नाइन और ये सात की टेबल में ही अब ये जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने प्राइम फैक्टराइजेशन कर दिया। प्राइम फैक्टराइजेशन करके मुझे पता चला कि दो कितने बार आया, दो आया चार बार, पाँच कितने बार आया, पाँच आया एक बार और सात कितने बार आया, सात आया तीन बार। तो कर लीजिए भाई इससे तुलना। अगर हम इससे तुलना करेंगे तो x की पावर फोर लिखी है, y की पावर वन लिखा है और z की पावर तीन लिखा है। तो x की पावर फोर मतलब टू की पावर फोर, टू की पावर फोर में लिख सकती हूँ, y की पावर वन मतलब फाइव की पावर वन और z की पावर थ्री मतलब सेवन की पावर थ्री। तो आपको x वाई जेड पता चल गया। अगर x वाई जेड पता चल गए तो इस इक्वेशन में आपको लगाना है two x plus y minus z. Two x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू होगी सीधा टू और y की वैल्यू कितनी होगी पाँच और z की वैल्यू होगी सात। तो अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो टू टू ज़ा फोर, फोर में हम फाइव जोड़ेंगे तो आएगा नौ, नौ से अगर हम सात को माइनस करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा दो, जो कि आपको सी ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। और अगर मैं आप लोगों के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूँ, अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ज़रा सॉल्व करते हैं। यहाँ पे बोल रखा है एक नंबर है, इस नंबर में से अगर हम k minus कर देंगे तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। अगर इस नंबर को लोगे, इस नंबर में से अगर आप k minus कर दोगे तो ये एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो k का न्यूनतम मान किसके बीच में हो सकता है, यानी कि एग्जैक्ट नंबर नहीं मांगा गया, ये बोल रखा है k की वैल्यू किस किस के बीच में हो सकती है, आपको ये कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले तो आप एक काम कर लीजिए, इस नंबर का आप भाग विधि से, डिवीजन मेथड से एक बार प्राइम फैक्टराइजेशन करके देख लीजिए। अगर मैं प्राइम फैक्टराइजेशन करूंगी तो मुझे पीछे से जोड़े बनाना होगा, तो यहाँ पे बेचारा एक यहाँ पे बच गया, तो एक एक हमें यहाँ से शुरू करना होगा, ये तो पूरा कट गया, यहाँ बच गया आपका सिक्सटी थ्री और एक और एक को जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा दो, और इसे किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे दो, क्योंकि तीन से मल्टीप्लाई करके नंबर बड़ा आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसे सॉल्व करके लिख दिया। अगर आप इसे माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन, यहाँ पे आ जाएगा आपका वन और यहाँ पे नाइन्टी थ्री पूरा उतरेगा। इसके साथ साथ मैंने बताया था कि यहाँ जो भी सेकंड टाइम हम लिखते हैं, ये बाईस जैसा हमने लिखा, तो इस दो को भी हमें यहाँ पे क्या करना है, जोड़ लेना है। अगला नंबर कितना बन जाएगा, चौबीस बन जाएगा। और चौबीस बना तो देखिए चौबीस के साथ भी आपको हर नंबर को मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा। तो आठ आठ बार में आपका यहाँ पे कितना आंसर आ जाएगा, यहाँ पे आंसर आ जाएगा वन नाइन एट फोर, क्योंकि हमें छोटा नंबर लेना होता है या तो उसके बराबर। तो इस हिसाब से यहाँ पे बच गया आपका शेष कितना, नौ। तो यहाँ क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, क्वेश्चन में ये बोल रखा है कि इस संख्या में से कितना आप माइनस करोगे कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। कितना माइनस करोगे, नौ, और जो के का मान है ये कितना आया है, नौ आया है। और नौ जो है किस किस के बीच में आता है, ये आपका पाँच और दस के बीच में आता है। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। I hope ये सेशन आपको पसंद आया होगा, इस सेशन से आपका ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हुआ होगा। आज के इस सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.